मेरे भतीजे का नाम अब्दुल्ला अबुबकर है उनको उन्हों MS Creative School में पढ़ते हैं मलकपेट ब्रांच में नलगुंटा पेट्रोप्रम के बाजू जो ब्रांच है वो ब्रांच में उन्हों पढ़ते हैं और उन्हों आइनक पेन थे आइनक पेनने से आइनक की कांच फुटके उसके अंदर चले गई और एक रेटीना का छोटा पार्ट फुट गया नीचे कड़ गया तो मेरे भाई को कॉल आया कि छोटा चोटी सी भहेश हो गई आप आईये बुलकर जब हमारे भाई गए तो वहा पे जब गए तो कोई management नहीं है कोई principle नहीं है available खाली रेसेप्शन पर जो स्टाफ रहता वह स्टाफ था खाली ना CCTV कामराज है वहां पे ना कोई responsible परसन है जाके हम जब आरे बच्चे को देखके हम पूचे क्या हुआ उन लोगा उल्टा हम आप यह बातां तो सुब हो सकत मल्टिपल सर्जरी करना पड़ेगा बच्चे को और तीन से चार सर्जरी होंगे उसके तो हम यह चाह रहें कि यह मुतालेबा कर रहें कि स्कूल मैनेजमेंट से और वो टीचर के साथ जितना स्ट्रिक्ट आक्शन ले सकते लेना खास तोर से एहमद बलाला साब का मैं बहु मामले में मदद करते हैं मेरे बड़े भाई हैं वो तो मेरे हॉस्पिटल में डॉक्टर से कांटाक में रहना या मुझे कांटाक में रहना अलमदुल्ला ऐमद बलाला साब की बहुत मदद रही इसमें और हम तमाम पोलिस ओफिसरों से भी यही गुजारिश करते हैं यही बच्चा क्लास में बात नहीं सुन रहा था तो बच्चे को माट से मारे फिर पीट पर निशाना तुक के और जब उसके मुझ थूंप थूक तूखे ये बोले के वही तुम मेरी बात नहीं नहीं दूगे तुम आपको मारी दूंगी मैं बोले ओ ऐसा है तुछे का नाम ती ल लड़के का आपने चीफ मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर साब और एजुकेशनल मिनिस्टर से अदबन गुजारिश करता हूं कि स्टिक्ट आक्शन ले और हो सका तो यह स्कूल का लैसेंसी कैंसल कर दें यह मलक पे नलगुंडा ब्रांच के बाजू पेट्रल पम के बाजू गली में है यह ब्रांच तो अब जो इस आए जो इंसिदेंट पाज बच्चे के ओपर जो टीचर ने वाइपर से मारने की बज़े से उसकी आख की आएनक बटकर आएने कांच से उसके बच्चे की आख डैमेज हुई आप बच्चे के पेरेंट्स इमेडियेटली मुझे इनफार्म किये मैं बुला पहले बच्चे को हस्पिटल लेकर जाओ लोग हस्पिटल लेकर गए बच्चे को को डाक्टर्स ने कहा कि दो तीन पार्ट में उसकी सरजेरी करना पड़ेंगा मुक्तलिफ हिसाब के अंदर तो इतने कम उमर बच्चों को मारने के लिए टीचर्स को कैसा लाओ करता मैनेजमेंट ये एक इम्पॉर्टन्ट है और एक चीज़ ये है कि बच्चों के साथ सकती ना करने का स्ट्रिक्ट खानून है उसकी बाबजाई करना हर एक स्कूल वालों की जिम्मेदारी है परहाल जो भी टीचर ने ये किया है उसको आगे ना उसको टीचिंग का कुछ उसको राइट रहना चाहिए ना उन्हें पढ़ाना चाहिए बच्चों को ना बच्चों को पढ़ाने के खाबिल है वो टीचर पेरेंट्स ने यहां पर कंप्लिन दिया है हम यही कहेंगे पुलिस से हमने कहा है कि वो एफ एर करकर वो टीचर के ओपर सखसे सखत कारवई करे और स्कूल इंतिजामिया की जिम्मेदारी है कि वो इसे टीचरों को अपने स्कूल में ना रखें और बच्चे का पूर का पूरी जिम्मेदारी लेने की जिम्मेदारी स्कूल इंतिजामिया के उपर आयद होगी स्कूल इंतिजामिया का का काम है कैसे टीचरों को ना रखे अगर रखते हैं तो वो भी आप भी इसके अंदर उसी तरीखे से आप भी मुझरिम ठाराए जाएंगे आपका काम है के बच्चों क والدین سے بات کریں. इसे बात करके टोटल पूरा ट्रीटमेंट छोटा मासूम बच्चा है उसका पूर इसे पूरा उसका ट्रीटमेंट होना हर खिसम की जिमेदारी पूरे अखरजात हो या जो भी हो हर चीज़ की जिमेदारी स्कूल इंतजामिया पे रहेंगी और जो टीचर ने जो किया है उसके खिलाफ भी आक्शन ने उसके खिलाफ हमने पूलिस को कहा है कि उसके खिलाफ खानुनी तोर के उपर सफ़्ट आक्शन लिया जाए सबसे एहम बात यह है कि मासूम बच्चे की आख रेस्टोर होना जरूरी है वो कराना चाहिए और साथे साथ जो भी प्रोटेक्शन के इंतजामात है स्कूल के अंदर कैमरा लगाना जो कोई चीज़ की वहां पर सहूलत नहीं है वो चीज़ के ओपर भी उनको देखना पड़ेगा वरना उनके खिलाफ उनके खिलाफ भी पुलिस कारवई करेगी मैं यही कहूंगा कि पहले बच्चे की आंक रेस्टोर होना बहुत जरूरी है मासुम बच्चा है उसके ओपर ना सिर्फ इंतजामिया अपने टीचर को बचा के लिए टीचर के ओपर नए बहरूसा कर पुदियाब्स बच्चे आपकि लिएक करना तो हम यही कहें के बच्चे यहां कर रेस्टोर होना उसके लिए वाल्दें थिकर मंद है परेशान है जितना वाल्दें परेशान है उससे जज़ादा इंतजामिया को बी Center